हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Neha' s all in one में। आज मैं आपको व्रत में खाए जाने वाले फलारी आलू की रेसिपी बताने जा रही हूँ। इसको बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता, साथ ही इसको खाने से हमें काफ़ी समय तक भूख नहीं लगती। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैंने छोटे चार उबले हुए आलू को लिया है। इसमें दो हरी मिर्च, आठ से दस काली मिर्च और एक कटोरी मूंगफली ली है। अब गैस पर एक कढ़ाई को गर्म कर लेना है और इसमें दो चम्मच घी डाल देना है। मैंने घी बड़ी वाली स्पून से डाला था। जब घी गर्म हो जाए, तब इसमें मूंगफली को डाल के रोस्ट कर लेना है। मूंगफली हमारी रोस्ट हो गई है, अब इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। अब इसी घी में एक चम्मच जीरा डाल देना है। जब जीरा अच्छे से क्रैकल होने लगे, तब इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देना है। हरी मिर्च को हमको ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा कलर चेंज हो जाए। अब इसमें मैश किए हुए आलू को डाल देना है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और पाँच से दस मिनट तक मीडियम आंच पर इसको रोस्ट करना है। जब आलूओं का कलर हल्का सा चेंज हो जाए, तब इसमें बारीक कुटी हुई काली मिर्च डाल देना है। अगर आप नमक खाते हैं तो यहाँ पर आप स्वाद अनुसार सेंधा नमक डाल सकते हैं। आलू बनकर तैयार हो गया है। एक सर्विंग प्लेट में निकालकर मूंगफली डालकर गार्निश कीजिए। हमारे Falahari vrat wale aloo बनकर तैयार हो गए हैं। इसको खाने से हमारा पेट काफ़ी टाइम तक भरा भरा रहता है और ये झटपट बन जाते हैं। इसको बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता। Falahari aloo बनकर तैयार हैं।